Hi guys, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही ब्यूटीफुल और लेटेस्ट स्लीव डिज़ाइन ट्यूटोरियल। तो इसके लिए मैंने कंचोई फैब्रिक लिया है जो कि मैंने ब्लाउज में भी यूज़ किया है। इस तरह से चार लेयर्स में मैं इसे फोल्ड कर दूंगी और फोल्ड करने के बाद देखिए ये फोल्डेड साइड है, यहाँ से मैं एक सबसे पहले एक मार्जिन लाइन मार्क कर लेती हूँ। देखिए इस मार्जिन लाइन के बाद 9 इंच पे मैं यहाँ पर मार्क करूँगी और इस मार्क को मैं एक्सटेंड कर लूँगी। देखिए अब इस 9 इंच वाली लाइन से हम नीचे 7 इंच पर मार्क करेंगे और इस पॉइंट को एक्सटेंड कर लेंगे। यहाँ देखिए जो 9 इंच वाली लाइन है इस पे हम हमारा जो भी आर्म होल का मेजरमेंट है वो यहाँ पर मार्क कर लेंगे और साथ में 1 इंच का जो स्विंग अलाउंस है वो दे देंगे। यहाँ पर हम हमारे हाथ की गोलाई मार्क करेंगे और 1 इंच का स्विंग अलाउंस देके इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे। देखिए इसके बाद ये ऊपर वाले पार्ट की बारी आती है। तो यहाँ पर हम जैसे नॉर्मल स्लीव पर हम कर्व लगाते हैं उसी तरह से यहाँ कर्व लगाएंगे। बस ये रहेगा कि ये जो कर्व होगा इसकी लेंथ थोड़ी लंबी होगी। इस तरह से यहाँ पर कर्व शेप मार्क कर लीजिए और इसे हम कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया और कटिंग करने के बाद देखिए जो बॉटम साइड है वहाँ पर मैंने हाफ इंच का सीविंग अलाउंस दिया है फोल्ड करने के लिए। जहाँ से ये फोल्डेड है वहाँ पर मैं एक नॉच लगा लूँगी ताकि मिडल पॉइंट जो रहे उसका अंदाज़ा रहे। इस तरह से इसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद हम जो बॉटम साइड है उसको फोल्ड करके हेम कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से इसे फोल्ड कर लेंगे और इस पर एक सिलाई लगा लेंगे हम। देखिए बॉटम को मैंने फोल्ड करके स्टिच कर लिया। इसके बाद इसे उल्टे साइड में फोल्ड करेंगे और यहाँ पे फिटिंग की स्टिच लगा देंगे। उसके बाद इसे मैं सीधा कर लूँगी। देखिए सीधा करने के बाद जो हमने नॉच लगाया था मिडिल पॉइंट के लिए उसे हम लेंगे और जो शोल्डर की हमारी सिलाई है उसके ऊपर इसे इस तरह से रख देंगे और इसे पिन अप कर लेंगे। इसके बाद जो हमारे फिटिंग की सिलाई है यहाँ पर स्लीव की, उसको जो ब्लाउज़ की फिटिंग की सिलाई है उसके साथ रखेंगे और इन दोनों को भी यहाँ पर हम पिन अप कर लेंगे सबसे पहले। इसके बाद देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है दोनों साइड में हमें उसे उसी साइड में फोल्ड करना है। देखिए इस साइड का जो कपड़ा एक्स्ट्रा है इसे हमें फोल्ड करना है इस साइड पर। तो यहाँ पर फोल्ड जो मैं लगा रही हूँ, प्लेट्स जो मैं बना रही हूँ वो आउटर साइड में फोल्ड हो रही है, तो इसका आप ध्यान रखें। इस तरह जितना भी आपका कपड़ा है उसको आउटर साइड में फोल्ड करते हुए इक्वल डिस्टेंस पे इस तरह से प्लेट्स बनाते जाएं। यहाँ पर देखिए प्लेट्स बनाते हुए मैं यहाँ पर पिन भी लगाती जा रही हूँ ताकि सिलते समय मुझे कोई दिक्कत ना हो, ये अपनी प्लेस पर बनी रहे। इसी तरह इस सारे कपड़े के हम प्लेट्स इस साइड पर बना लेंगे और अपोजिट साइड में भी देखिए जो सिल-, सिलाई हमने मिडल पॉइंट लगाया है उसके अपोजिट साइड में भी हमें बाहर के साइड ही फोल्ड करना है। जो भी कपड़ा हम फोल्ड करेंगे इस तरह बाहर के साइड पर हम फोल्ड करेंगे और इन्हें भी पिन अप कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने दोनों साइड का जो स्लीव है उसको पिन अप कर लिया है, फोल्ड कर लिया है और अब इसे मैं स्टिच कर लूँगी। स्टिच करने के बाद जो इस तरह से कुछ लुक है इस स्लीव का। ये स्लीव्स आजकल बहुत ट्रेंडिंग में है, आप इसे अपनी गाउन में, क्रॉप टॉप में, ब्लाउज़ में, किसी में भी लगा सकते हैं और ये बहुत ब्यूटीफुल लगती हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।